अब वक्त है आज के उपाय का। पितृपक्ष चल रहा है तो पितरों को प्रसन्न करने के लिए क्या उपाय करें? बहुत सरल उपाय आपको बताते हैं जो हर कोई कर सकता है। उपाय ऐसा ही होना चाहिए कि जो हर कोई आसानी से कर सके, उसका लाभ उठा सके। तो पितृपक्ष चल रहा है, पितरों को प्रसन्न करने के लिए ये उपाय आप सबको करना चाहिए ताकि पितृदेव प्रसन्न हो और आपके जीवन में सुख बढ़ाएं, धन बढ़ाएं। क्या करना है आपको? पितृपक्ष के जितने दिन अभी बचे हैं तो प्रतिदिन एक रोटी गाय को, एक रोटी कौवे को और एक रोटी कुत्ते को खिलाएं। प्रतिदिन भोजन देना है। और रोटी के साथ जो और भोजन सामग्री बनी है, जैसे सब्जी बनी है और जो चीज़ें बनी है वो भी आप दे सकते हैं, पूरा भोजन भी दे सकते हैं। अगर पूरा भोजन नहीं दे पा रहे हैं तो एक रोटी उसमें थोड़ा घी लगा दीजिए और गाय को खिला दीजिए, कौवे को दे दीजिए और कुत्ते को खिला दीजिए। और पूरा भोजन भी आप चाहें तो दे सकते हैं, ये आपके ऊपर है कैसे आपको खिलाना है। नियमित रूप से पितृपक्ष के तक प्रतिदिन ये उपाय करते रहिए और अपने पितरों को प्रणाम करिए और उनसे निवेदन करिए बार-बार कि आपको आशीर्वाद दें, आपसे कोई गलती हो तो उसके लिए क्षमा करें और आशीर्वाद दें, जीवन में जो कष्ट है, परेशानी है, उसको दूर करें। पितृदेव मात्र प्रार्थना से ही प्रसन्न हो जाते हैं कि जो वंशज उनके धरती में हैं वो उन्हें याद कर रहे हैं। ऐसा धर्म ग्रंथों में वर्णन मिलता है कि पितृपक्ष में जो पितृ हमारे हैं, जो पूर्वज हैं, वो धरती के बहुत करीब आ जाते हैं और वहाँ से देखते रहते हैं कि हमारे वंशज धरती में क्या कर रहे हैं। और वो ये देखते हैं कि पितृपक्ष के दौरान बहुत सारे लोग अपने पूर्वजों को याद कर रहे हैं, उनके निमित्त पूजा पाठ तर्पण करा रहे हैं और पिंड दान करा रहे हैं, श्राद्ध कर्म कर रहे हैं, भोजन दान कर रहे हैं। तो उन्हें भी आशा होती है कि हमारे भी जो वंशज हैं वो हमारे लिए भी करें। तो अगर आप बहुत ज़्यादा नहीं कर सकते तो ये उपाय करिए, इससे बहुत प्रसन्न होते हैं। और ऐसा धर्म ग्रंथों में वर्णन मिलता है कि ये जो जीव बताए आपको, गाय, कौवा और कुत्ते, इनको अगर आप भोजन देंगे तो ऐसा माना जाता है कि इनको भोजन देने से हमारे पितृ बहुत प्रसन्न होते हैं और आशीर्वाद प्रदान करते हैं। तो इसलिए इन जीवों को भोजन अवश्य दें, तो पितरों का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा।